आज की इस वीडियो में नंबर सिस्टम का पार्ट टू वीडियो जिसमें टेस्ट ओफ डिविजिबिलिटी हम लोग डिसकस करेंगे और जितने भी इंपोर्टेंट नंबर्स होते हैं उन सभी को मैंने यहां पर लिखा हुआ है ठीक है तो चलिए एकर करके देखते हैं कि किस तरह से पता करेंगे सबसे पहले यहां पर है हमारा डिविजिबिलिटी बाइट दो से कैसे चेक करेंगे तो किसी भी संख्या का नंबर का लास्ट यूनिट डिजिट हम लोग को चेक करना है एकाई अंग अगर यह एकाई अंग पर 0, 2, 4, 6 और 8 होता है तो वो संख्या हमा एक सबी से कैसे चेक करेंगे तो जितने मिन विनन बसकर के डिजिट होगा उसको सम करेंगे जोड करेंगे कि आअ अगर अंगर को अंको को जोड़ कर अगर वो 9 से डिवाइड हो जा रहा है तो हमारा पूरा संक्या डिवाइड हो जाएगा, 9 से, चली, next बात करते हैं, 4 से, students 4 में आपको क्या करना है, कि किसी भी संक्या का लास्ट दो डिजिट चेक करना है, अगर वो लास्ट के दो डिजिट 4 से हो जाएगा, इसी परकार 8 में लास्ट के 3 डिजिट चेक करना है, अगर लास्ट के 3 डिजिट हमारे डिवाइड हो गे 8 से, तो पूरा नमबर डिविजिबल होगा, next बात करते हैं, 10 से, ठीक है, अगर यूनिट डिजिट यहाँ पे 0 होता है, student, तो 10 से डिविजिबल होगा चली 5 से देखते हैं, 5 में आपको इनिट डिजिट चेक करना है, 0 और 5 होना चुई है, किसी भी संख्या में, अगर 0 और 5 है, तो 5 से डिवाइड हो जाएगा, 11 से चेक करते हैं, 11 में क्या करते हैं, कि जो संख्या होता है हमारा, difference निकालते हैं, sum of digits का, odd और event places पे जो होता है ठीक है, यह, odd and event places, और अगर 0 आगे तब भी ओ, 11 से डिवाइड होगा, difference और जो नंबर हमारा 11 से डिवाइड हो जाएगा, difference ओ भी हमारा 11 से डिवाइड हो जाएगा, 25 से कैसे चेक करेंगे, लास्ट टू डिजिट अगर हमारा, चेक करेंगे, ओ अगर डिवीजिबल होगा टू हमारे 25 से डिविजिबल होगा, last के हमारे 2-0 अगर होगा, तभी 25 से हमारा डिवाइड हो जाएगा, और लास्ट के हम्म, दो डिजिट चेक करेंगे, ओध 25 से अगर टिवाइड हो रहा है, तो पूरा नंबर डिवाइड होगा, डेबल 0 होगा तब 25 से हो जाएगा, ठी यहां पे 7 और 13 का इसमें नमबर का grouping करते हैं तीन तीन नमबर का group बनाते हैं right side से start करते हैं ठीक है right side से and find the difference और उसके बाद difference निकालते हैं उनका sum of odd and even places उसका difference अगर 0 आ जाता है तब भी 7 और 13 से दोनों से divide होगा और जो number अगर आता है वो अगर 7 और 13 से divide हो जाएगा तो number भी divide हो जाएगा ठीक है next यहां पे बढ़ते हैं 16 से 16 से हमें चेक करना है last में 4 digit digit last के 4 digit अगर हमारे divide हो जाता है 16 से तो पूरा संख्या divisible होगा 6 से यहां पे देखते हैं अगर 2 और 3 दोनों नमबर से अगर कोई संख्या divide हो रहा है तो हमारा 6 से भी divide हो जाएगा ठीक है 12 की देखते हैं यहां पे अगर 3 और 4 दोनों अगर संख्या डिवाइड हो रहा है बोट से 3 और 4 तो 12 से divide होगा 15 से चेक कैसे करेंगे तो अगर 3 और 5 से इन दोनों संख्याओं से कोई संख्या अगर divide हो रहा है तो 15 से completely divisible होगा 18 को कैसे चेक करेंगे तो 2 और 9 इन दोनों संख्या से divide होना चाहिए 2 और 9 से 14 का देखते हैं यहाँ पे अगर 2 और 7 इन दोनों नमबर से अगर कोई संख्या डिवाइड हो जा रहा है तो 14 से वो डिवाइड होगा देखते हैं यहाँ पे 24 3 और 8 अगर 3 और 8 से दोनों से अगर संख्या डिवाइड हो रहा है तो हमारा 24 से completely divisible होगा ठीक है और उसके बाद है यहाँ पे 40 40 में 5 और 8 अगर इन दोनों संख्या से कोई नमबर डिवाइड हो जा रहा है तो हमारा इसके बाद है 80 80 से तो अगर 5 और 16 अगर दोनों संख्या उसे डिवाइड हो जा रहा है कोई संख्या तो हमारा 80 से डिवाइड होगा तो यह इंपोर्टेंट पोईट्स है बहुत ही एक्जामपल भी हम लोग इसका देखे है और वीडियो भी इसका में देख सकते हैं इसका लिंक में देद दोंगा ठीक है बाकी यह इंपोर्टेंट है याद रखना बहुत ही जरूरी है इसका यूज करना तो चलिए नेक्स्ट इसका यह इसका बहुत है